Hello students, welcome to my channel. बेटा आज हम जो वर्कशीट है करेंगे, सेवेंथ वर्कशीट है ये। सेकंड वीक आपका कौन सा है, दूसरा सप्ताह किस चीज़ का है, रीडिंग अभियान यानी कि रीडिंग कैंपेन जो है आपका उसका दूसरा सप्ताह चल रहा है और इसकी जो वर्कशीट है ये सेवेंथ आप करेंगे। ओके, तो सभी बच्चे अपनी अपनी कॉपीज़ निकालेंगे हिंदी की, उसमें वर्कशीट नंबर लिखेंगे सेवन, कार्यपत्रिका संख्या सेवन एंड तिथि यानी कि डेट लिखेंगे इसमें ट्वेंटी फोर जनवरी two thousand twenty one. तो सभी बच्चे अपनी अपनी कॉपीज़ में जल्दी से लिखेंगे। इधर अपना सेक्शन ए बी सी आपका जो भी सेक्शन है, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, और जो इस वर्कशीट की थीम है, टॉपिक है, विषय है, वो है चित्रात्मक कथा। ओके, तो सभी बच्चे अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को एंड तक देखें, अच्छी लगे तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Okay students, so let's start with the worksheet now. शुरू करते हैं हम वर्कशीट। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, कोरोना महामारी के कारण हम सभी घर पर हैं। अधिकतर अधिकतर परिवार इस लॉकडाउन का इस्तेमाल परिवार के साथ अच्छा समय बिताने और आपसी रिश्ते मजबूत करने में कर रहे हैं। हमारी आज की कहानी में कहानी में भी इसी से संबंधित है। तो आइए नीचे दी गई कहानी को पढ़ते हैं और रॉकस्टार दादी से मिलते हैं। चलिए रीड करते हैं। बेटा आपको पिक्चर्स भी दिख रही हैं साफ, अगर दिख रही हैं तो कमेंट्स में मुझे बताएंगे। पूर्वी और करण टेलीविज़न देख देख कर बोर हो गए थे। तभी वहाँ दादी आकर कहती हैं, मुझे स्टोर रूम की सफाई करनी है, क्या तुम दोनों इस काम में मेरी मदद करोगे? तो फिर क्या होता है, दोनों बच्चे क्या करते हैं, पहली पिक्चर ये है, देखो दादी जो हैं ये ये करण और पूर्वी से पूछ रही हैं कि आ, क्या तुम मेरे स्टोर रूम साफ करने में मदद करोगे? दोनों बच्चे दादी के साथ स्टोर रूम में जाते हैं। तभी करण और पूर्वी को एक बक्से में गिटार, चश्मा व काला कोट मिलता है। यह देखकर दादी कहती हैं, आओ बच्चों कुछ धमाल मचाते हैं। देखेंगे बच्चों, कि ये लोग जब स्टोर रूम साफ कर रहे हैं, ठीक है, ये जो सेकंड पिक्चर है, स्टोर रूम साफ कर रहे हैं, देखो करण को गिटार मिला है ना, काला कोट इसको मिल रहा है, चश्मा मिला इनको। तो क्या हुआ, इन्होंने क्या करा, दादी ने इनको बोला चलो अब हम इन सब चीज़ों से क्या करते हैं, धमाल मचाते हैं। बेटा क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि आप लोग सफाई करने में लगे और आपको कुछ ऐसी चीज़ मिली जिससे आपने और धमाल मचा दिया हो? मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलें। चलिए अगला देखते हैं, थर्ड पिक्चर को देखते हुए, ठीक है, इस पिक्चर को। करण और पूर्वी अपनी दादी के साथ गिटार बजाकर खूब गाते और नाचते हैं। तीनों को इस तरह नाचते झूमते देख दादाजी कहते हैं, वाह क्या बात है, सच में बच्चों तुम और तुम्हारी रॉकस्टार दादी का जवाब नहीं। यह सुन दोनों बच्चे बोल पड़े, सच कहा दादाजी, दादी ने तो आज सबका दिल जीत लिया। बेटा आपके साथ भी ऐसा हुआ है कभी? दादी दादाजी के साथ आपने अच्छा टाइम स्पेंड किया, किस प्रकार स्पेंड करते हो, कमेंट्स में बताएं मुझे। चलिए पहला प्रश्न पर आते हैं बच्चों। अब बच्चों, क्या आपके परिवार में घर के बुजुर्ग भी आपके साथ रहते हैं? यदि हाँ, तो आप उनके साथ समय किस प्रकार बिताते हैं? यदि नहीं तो आप उनके साथ किस तरह जुड़े रहते हैं? तो बेटा अगर आपके दादा दादी जी, आप बड़े जो हैं घर के, आपके साथ रहते हैं, अगर रहते हैं तो आप उनके साथ किस तरह से अपना समय बिताते हैं? जैसे कि जब मैं छोटी थी मेरे दादा दादी जी के साथ मैं समय बिताती थी, किस प्रकार उनके साथ सैर पर जाती थी। तो आप लिखेंगे सैर पर जाते हैं, खेलते हैं, उनकी मदद करते हैं, काम में मदद करते हैं, ठीक है। अगर आप वो आपके साथ ही रहते हैं तो आप इस तरह से लिखेंगे। और ठीक है बच्चों, अगर आप वो है आपके साथ नहीं रहते, अगर नहीं रहते तो आप उनके साथ किस तरह से जुड़े रहते हैं वो मुझे बताएंगे कमेंट्स में और अपना आंसर भी लिखेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट पर आते हैं। ये बहुत मज़े मज़े की एक्टिविटी है, मज़ेदार एक्टिविटी है, पढ़ते हैं। बच्चों, एक गत्ता या मोटा कागज़ लेकर उसे आयताकार आकृति में काट लीजिए। आयताकार होता है रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगल की शेप में काट लीजिए। ठीक है, अब उस पर अपने परिवार की फोटो चिपकाकर उसे चारों तरफ से सजा दीजिए। अब दीवार पर गो पर लगाने के लिए यह तैयार है। आपकी सहायता के लिए साथ दिए गए डिब्बे में एक फ़ोटो फ्रेम का चित्र दिया गया है। तो बच्चों, आपको क्या करना है, एक आपको क्या करना है, एक मोटा गत्ता या कागज़ जो है मोटा लेना है। ठीक है, उसको रेक्टेंगुलर की शेप में काट देना है एंड then एक उसके ऊपर अपनी फैमिली फ़ोटो आपको लगानी है और उसको चारों तरफ से क्या करना है, सजा देना है। ओके, इससे आपका क्या तैयार हो गया, फ़ोटो फ्रेम तैयार हो गया। ओके, मम्मी पापा के लिए सुझाव है बच्चों, आजकल बच्चे ही नहीं बल्कि बड़े भी अधिकतर फ़ोन में लगे रहते हैं। बच्चों के साथ घर पर विभिन्न क्रियाएं कीजिए जिससे बच्चों व बड़ों के संबंधों में अधिक मधुरता आ सके। ठीक है बच्चों, बच्चों आपको ऐसी ही एक्टिविटी, कुछ इस प्रकार की एक्टिविटी जो आपके घर में वेस्ट पड़ा है उससे आप कुछ नया बना सकते हैं, हमारी दूसरी वीडियोस में है, आप प्लीज़ चेक करेंगे। कोविड उन्नीस के दौरान अपेक्षित व्यवहार, अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोएं। Thank you student, stay home, stay safe, take care everyone and channel को सब्सक्राइब करें जल्दी जल्दी बेटा, और वीडियो को भी लाइक करें। Thank you.